हेलो फ्रेंड्स, इस video में हम Jio phone के Google assistant update problem को ठीक करेंगे। इसके लिए सबसे पहले अपने कॉन्टैक्ट नंबर को सिम में कॉपी करने के लिए कॉन्टैक्ट्स में जाएंगे और इसके बाद ऑप्शन में जाएंगे और संपर्क कॉपी कीजिए ऑप्शन से फ़ोन से सिम में कॉपी कर लेंगे। ऐसा करने से आपके कॉन्टैक्ट नंबर डिलीट नहीं होंगे। इस तरह से अपने कॉन्टैक्ट नंबर को फ़ोन से सिम में कॉपी कर लेंगे। चलिए अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। सेटिंग को ओपन करेंगे। इसके बाद इसमें डिवाइस के ऑप्शन पर जाएंगे। डिवाइस में फ़ोन रीसेट करें ऑप्शन में जाएंगे, इसे ओके कर देंगे। इसके बाद रीसेट करें ऑप्शन पर ओके कर देंगे। हमारा मोबाइल रीसेट होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद थोड़ा वेट कीजिए। डाटा रीसेट सक्सेसफुली का मैसेज शो होगा और एक बार फिर से मोबाइल रीस्टार्ट होगा। video को बिल्कुल भी स्किप ना करें, आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद कुछ सेकंड वेट करेंगे। इसके बाद अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद एक्सेप्ट कर लेंगे। अब एक बार फिर से हम google assistant को चेक करने के लिए इसे ओपन करेंगे। इसके बाद अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट करेंगे और डबल ओके करके इसे अलाउ कर देंगे। आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।